ये बात करेंगे हमारी एक और प्रीमियम सीरीज का, एक और प्रीमियम मैच, इसका सेमीफाइनल मैच खेला जाने वाला है। इसमें हमने बहुत सारी विनिंग की साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी में। अब इसको एक फाइनल टच देने की बारी है। सेमीफाइनल वन होगा, सेमीफाइनल टू होगा, फाइनल मैच होगा। बड़ी विनिंग आपको देखने को मिलेगी। काफ़ी प्रॉफिटेबल रही है साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी की हमारी सीरीज। अब क्या है कि लास्ट में अगर हम अपने मेंबर्स को प्रॉफिट नहीं करवाएंगे तो बाकी पिछली विनिंग का कोई फ़ायदा नहीं है। हम ये चाहते हैं कि हमारे जितने भी मेंबर्स हैं वो लास्ट के मैचेज में जब तक प्रॉफिट नहीं करेंगे तो अल्टीमेटली खुशी खुशी कैसे समाप्त होगी सीरीज। जैसे बिग बैश लीग के फाइनल में आपको पता है पूरे मार्केट में किसी ने विनिंग नहीं की, हमने बहुत ज़्यादा ज़्यादा पॉइंट से वहाँ पे विनिंग की थी, बड़ी बड़ी विनिंग्स हुई, लाखों विन करवाया हमने मेंबर्स को। सेम वही साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी में आपको देखने को मिलेगा। अभी दो दिन पहले, एक दिन पहले यहाँ पे आपने देखा था, दो दिन पहले इनफैक्ट प्रिटोरिया और पार्ल के बीच में मैच हुआ था, जिसका हमने प्रेडिक्शन का वीडियो भी दिया था। ये भी मैच इन्हीं दोनों टीम के बीच में होने वाला है, because ये टेबल में टॉप टू की टीम्स है और आपको काफ़ी अच्छा मैच देखने को मिलेगा। सबसे पहले वेदर कंडीशन देख लेते हैं। यहाँ पे करेंटली देखा जाए तो रेन हो रही है, सिक्सटी परसेंट चांस है और रेन है, बट जब मैच स्टार्ट होगा उस समय बिल्कुल भी रेन नहीं दिख रही है। लेकिन वेदर कंडीशन कोई भी हंड्रेड परसेंट प्रेडिक्ट नहीं कर सकता है। हो सकता है रेन हो भी, हो सकता है नहीं भी हो, लेकिन मैं आपको गारंटी के साथ कह सकता हूँ इसका रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा और पूरा मैच आपको होता हुआ दिखेगा, क्योंकि इतने भी ज़्यादा रेन मैच के टाइमिंग पे नहीं है। दोनों टीम के पॉइंट टेबल पे एक बार नज़र डाल लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे अच्छा परफॉर्मेंस किया है प्रिटोरिया कैपिटल ने, जिनकी अगर मैं बात करूँ दस में से सात मैच जीता है। और यहाँ पे अगर मैं दूसरी टीम की बात करूँ पीआर की, तो इन्होंने दस में से चार मैच जीता है, पाँच मैच हारा है और एक इनका नो रिजल्ट रहा है। यानी नंबर वन पे जो टीम होती है उसका मुकाबला होता है नंबर चार वाले टीम के साथ, उनको बेनिफिट दिया जाता है और बीच में इन दोनों टीम के साथ होगा, बीच में होगा सेमीफाइनल टू। अब वेन्यू एंड पिच रिपोर्ट की बात कर लेते हैं। जोहानसबर्ग में ये मैच होने वाला है, जहाँ कि आपने ये जो मैच हुआ था इन दोनों ही टीम के बीच में हुआ था। ये कब हुआ था? सात फरवरी को, एक दिन पहले। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो दो सौ छब्बीस बनाया था प्रिटोरिया कैपिटल ने, ये वन सिक्सटी सेवन ही बना पाई थी। तो प्रिटोरिया कैपिटल की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो पॉइंट्स टेबल में नंबर वन पे है। वो वाला वेन्यू अलग था। इस वेन्यू की अगर मैं बात करूँ, सेंचुरियन का वेन्यू था ये, तो यहाँ पे आसानी से इन्होंने जीत हासिल कर ली। लेकिन अब मैच हो रहा है जोहानसबर्ग में। मैं आपको टोटल बताता हूँ। टोटल पाँच मैच इस वेन्यू पे खेले गए, तीन बार बैटिंग फर्स्ट, एक बार बैटिंग सेकंड और एक बार नो रिजल्ट रहा है। यानी टीम टॉस जीत करके पहले बैटिंग करने का फैसला कर सकती है। यहाँ पे बहुत ज़्यादा स्कोर तो नहीं बने हैं, दो सौ प्लस के स्कोर यहाँ पे इस सीज़न नहीं बने हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरीके से स्कोर बना। एक सौ वन एटी नाइन बनाया और यहाँ पे एक सौ तेरह डिफेंड कर लिया गया। और यहाँ पे विकेट्स की बात करें तो आठ विकेट पेसर और आठ विकेट स्पिनर, यानी पेसर और स्पिनर दोनों को मदद मिलती है।
ज़्यादातर मैचेज में आपको यही दिखेगा, बस एक मैच को छोड़ करके। इसके अलावा इस मैच में 160 बना, इसको डिफेंड कर लिया गया, यानी दोनों मैच में आपने देखा कि डिफेंड कर लिया गया, पहले बैटिंग करने वाली टीम ने मैच को जीता। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो पेसर्स ने आठ विकेट, स्पिनर ने सात विकेट, एक बार फिर से दोनों ने ही विकेट लिए अच्छे खासे। इसके अलावा यहाँ पे नो रिजल्ट गया था। इसके अलावा 178 बनाए, यहाँ पे चेस कर लिया गया। यहाँ एक बड़ा स्कोर चेस हुआ जो कि जनरली नहीं हो रहा था। यहाँ अगर बात की जाए तो पेसर्स ने पाँच और स्पिनर ने तीन, फिर से दोनों ने ही विकेट लिया। एक और मैच जो यहाँ पे खेला गया था, सबसे पहला मुकाबला 168 बनाया और छः रन से डिफेंड कर लिया गया, यानी ज़्यादातर मैचेज में पाँच में से तीन मैच में पहले बैटिंग करने वाली टीम ने जीता है, चाहे बड़ा स्कोर बनाओ चाहे छोटा स्कोर बनाओ। एक ही मैच में रन चेस हुआ है, 179 का टारगेट जोहानसबर्ग ने ही चेस किया था। इस मैच की अगर मैं बात करूँ तो इसमें ज़्यादा विकेट्स मिले थे, मैं आपको दिखा देता हूँ। इस वाले मैच में 11 विकेट पेसर को मिले थे और 4 विकेट मात्र स्पिनर को मिले थे। इस सीजन दोनों टीम के बीच में दो हेड टू हेड मुकाबले हुए हैं, जिसमें से कि एक जीता है प्रिटोरिया कैपिटल ने, एक जीता है पीआरएल की टीम ने। दोनों ने एक एक मैच जीता है। इसके पहले वाला मैच जो लास्ट मैच मैंने आपको दिखा दिया, एक और मैच मैं आपको दिखा देता हूँ। एक तो आपको स्क्रीन पे ये मैच दिख रहा है जिसको प्रिटोरिया कैपिटल ने वन साइडेड विन किया था, सेंचुरियन के मैदान पे ये हुआ था। एक और मैच आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे 158 बनाया था प्रिटोरिया कैपिटल ने और पीआर की टीम ने इसको चेस कर लिया था। ये भी अलग मैदान पे हुआ था। अब ये तीसरे मैदान पे मैच हो रहा है इनके बीच में। अब यहाँ बात कर लेते हैं Dream11 की टीम कैसे बनानी है। सबसे मजबूत टीम है प्रिटोरिया कैपिटल की, पहले इनकी बात कर लेते हैं। तो इनकी तरफ से जो इम्पोर्टेंट है, सबसे इम्पोर्टेंट है Jos Buttler. One down batting करने आते हैं। लास्ट मैच में पॉल स्टर्लिंग खेल रहे थे। अगर ये नहीं खेलते हैं पॉल स्टर्लिंग तो फिर से ये ओपनिंग करेंगे। सत्तर रन की इनिंग खेली थी, कैप्टन की नंबर वन चॉइस है। इनके साथ ओपनिंग करने आते हैं जैसन रॉय। अगर पहले बैटिंग आएगी प्रिटोरिया कैपिटल की तो इनको लेना, जैसा मैंने कल के वीडियो में आपको बताया था। सेकंड बैटिंग आएगी तो मत लेना। कल भी आपने देखा कि सेकंड बैटिंग आई तो हमने जैसन रॉय को नहीं लिया था, वो दस रन पे ही आउट हो गए थे। तो उसी कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग हम चलेंगे। इन्होंने एक अच्छी इनिंग खेली है सिक्सटी वन रन की, आप इनको चाहो तो ट्राई कर सकते हो एंड आपको लेना भी चाहिए, लेकिन पॉल स्टर्लिंग के साथ मैं जाऊंगा, ये ज़्यादा बेटर प्लेयर मेरे को लगते हैं और बड़ी इनिंग खेल सकते हैं और नॉकआउट मुकाबले में ये ज़्यादा अच्छा खेलते हैं, आपने देखा होगा। इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है उनको हम लेते चलते हैं। यॉन मॉर्गन भी खेले थे बट उनको हम नहीं लेंगे। डेविड मिलर बड़े मैच के बड़े प्लेयर है, आपको आईपीएल में भी याद होगा। गुजरात टाइटंस को नॉकआउट मुकाबले में इन्होंने विन करवाया था और बहुत सारे ऐसे मैचेज में इन्होंने विन करवाया था कि जबकि टीम हार रही थी। तो ये अच्छी बैटिंग करते हैं प्रेशर वाले मुकाबले में। लुंगी नगेडी आपके लिए मस्ट पिक है यहाँ से, विकेट टेकिंग बॉलर है। इसके अलावा यहाँ पे फॉर्च्यून इंपॉर्टेंट, भले ही इनको लास्ट मैच में विकेट नहीं मिला था, इस पिच पे स्पिनर्स को भी मदद करती है पिच, तो आपको लेना है। इसके अलावा एल्विन जोन्स का ऑप्शन आपके पास है, लास्ट मैच में एक्सपेंसिव रहे थे लेकिन लगातार इनको इस सीजन विकेट मिला है। सी यूसुफ खेले थे लास्ट मैच, आप चाहो तो इनको ट्राई कर सकते हो, फिलहाल इनको ट्राई नहीं करेंगे। और इसके अलावा एंडिले का ऑप्शन है, एंडिले को आपको लेना चाहिए, साउथ अफ्रीका के काफ़ी पुराने प्लेयर हैं और विकेट टेकिंग ऑप्शन है, आपके टीम में होने चाहिए। अब PRL की टीम की बात कर लेते हैं, इनकी टीम की तरफ से PRL के बाद हम बात कर लेते हैं कुछ और प्लेयर की। वैसे तबरेज़ शम्सी भी इनके स्क्वाड में है, तो हो सकता है इस मैच में खेले। अगर खेलेंगे तो आप सीधे सीधे यहाँ पे एल्विन जोन्स को हटा करके इनको ले लेना, विकेट टेकिंग बॉलर हैं, आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। इसके अलावा लबे लास्ट मैच नहीं खेले थे, अगर लबे की वापसी होती तो एंडिले की जगह पे उनको ले लेना, वो बैटिंग बॉलिंग दोनों से ऑप्शन देते हैं आपको। दूसरी टीम की बात कर लेते हैं, यहाँ से कुशाल मेंडिस बहुत शानदार फॉर्म में है, अस्सी रन बनाया था और लास्ट मैच में फिलिप सॉल्ट भी अच्छी फॉर्म में आ गए थे, प्लस विकेट कीपिंग भी करते हैं, तो आपको वहाँ से ही पॉइंट देंगे, इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अब यहाँ पे कुछ और ऑप्शन है, रिले रसो का है, टी डी ब्रोएन का है, कॉलिन इंग्राम का है, बट हम तीनों को ही नहीं लेंगे। तीनों कभी अच्छा खेलते हैं कभी अच्छा नहीं खेलते हैं, बड़े मैचेज में तो बिल्कुल अच्छा नहीं खेलते हैं और इसलिए हम इनको कंसिडर नहीं करेंगे। हम यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर लेंगे, जैसे कि जिमी निसम, लगातार इनको विकेट्स मिल रहा है, लास्ट मैच में तीन विकेट लिया, बाईस रन भी बनाया, आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा हम यहाँ पे एनरिच नॉर्किया को लेंगे, ये इंपॉर्टेंट है। अगर आपको कुछ चेंज करना है तो मैं आपको एक चेंज रिकमेंड करूँगा, आप यहाँ पे एंडिले फेलुकवायो की जगह पे आप यहाँ पे आदिल रशीद को ले लेना। इस पिच पे स्पिनर को मदद मिलती है, विकेट टेकिंग बॉलर है, आप इनको ले सकते हो। इसके अलावा दो और अच्छे ऑप्शन है, एम प्रेटोरियस का ऑप्शन है और यहाँ पे आपके पास एक और ऑप्शन है ई बॉस का, ई बॉस को आप ट्राई कर सकते हो। ये दोनों ही अच्छे प्लेयर हैं, काफ़ी विकेट्स लिए हैं इस सीरीज में। अगर आपको लेना है तो फिर यहाँ विकेट कीपर में आपको इन दोनों में से जो भी लगता है फ्लॉप होंगे, मैं आपको रिकमेंड करूँगा फिलिप सॉल्ट को हटा, हटा देना और यहाँ पे इनकी जगह पे आप प्रेटोरियस को ले लेना। ये काफ़ी शानदार बॉलर है, लास्ट के तीन चार मैच से खेल रहे हैं और लगातार विकेट्स ले रहे हैं, इंपॉर्टेंट है। सी वी सी की बात की जाए, बटलर अच्छा ऑप्शन है, अच्छी फॉर्म में है। जिमी निसम अच्छी फॉर्म में, बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट देंगे। इसके अलावा बॉलिंग सेक्शन में नॉर्किया एक अच्छा ऑप्शन है, यहाँ से लुंगी नगेडी अच्छा ऑप्शन है। ये चार ऑप्शन तो बेस्ट हैं। अगर आपको लगता है फिलिप सॉल्ट अच्छा कर सकते हैं तो उनको लेकर के कैप्टन या वाइस कैप्टन बना देना, वो भी विकेट कीपर है। उस केस में एम प्रेटोरियस को हटा करके उनको लेकर के कैप्टन बना सकते हो। ये सारे ऑप्शंस हैं, सारी बातें मैंने बता दी। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। आपका होस्ट दोस्त अंकुर साइनिंग आउट, बाय बाय।